शाम का टाइम हो चला था फ्रेंड्स और लग गई थी सबको छोटी मोटी भूख तो मैंने कुछ सब्जियां काट ली, जैसे कि लहसुन, मिर्ची, टमाटर, प्याज, थोड़े से गाजर को भी काट लिया और ये रहा हरा मटर थोड़ा सा और थोड़ी सी शिमला मिर्ची भी। सारी चीज़ें मैंने बहुत ही कम कम मात्रा में ली है क्योंकि इतनी ही बची थी और ये मेरे पास थोड़े से मैक्रोनी, थोड़ी सी मैगी बची थी, तो मैंने सोचा क्यों ना दोनों को मिला के मज़ेदार सा एक नाश्ता बना दिया जाए। तो मैंने यहाँ पे मैक्रोनी को बॉईल कर लिया था और ठंडा होने के लिए अलग से रख दिया था। फिर मैंने कढ़ाई में तेल को गर्म करके इसमें डाला है लहसुन और हरी मिर्ची। इनको थोड़ा सा भुन जाने के बाद मैंने यहाँ पे डाला कटी हुई प्याज। प्याज को भी मैंने थोड़ा सा चला करके भुन लिया। अब इसी में मैंने डाल दिया गाजर को भी, क्योंकि गाजर को भी सॉफ्ट होने में थोड़ा टाइम लगता है। इसी के साथ शिमला मिर्ची भी मैंने डाली। सारी सब्जियों को अच्छे से चला करके थोड़ी देर तक सौटे कर लिया। बहुत ज़्यादा इनको सॉफ्ट नहीं करना है, नहीं तो ये क्रंची नहीं रहेंगे, खाने में मज़ा नहीं आएगा। फिर मैंने कटे हुए टमाटर को भी मिलाया और हरे मटर को भी मिलाया, क्योंकि इनको भी तो पकने में टाइम लगने वाला है। बस दो से तीन मिनट तक सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स किया, पकाया और अब मैंने डाल दिया इसमें आधा छोटा चम्मच नमक, इसी के साथ थोड़ा सा सोया सॉस। सोया सॉस डालने के बाद मैंने डाला इसमें शेजवान चटनी और इसी के साथ टमाटो केचप। बस इन्हीं सब बेसिक चीज़ों को मैंने मिक्स किया जो जो मेरे पास अवेलेबल थी, और सब चीज़ों को मिक्स करके मज़ेदार सा एक नाश्ता बना दिया फ्रेंड्स। तो आप सबका स्वागत है मेरे चैनल पे। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लग रही होगी तो वीडियो को मेरे लाइक करिएगा, चैनल भी सब्सक्राइब करिएगा फ्रेंड्स मज़ेदार सी रेसिपीज़ के लिए। बस अब मैंने जो बॉईल की हुए मैगी और पास्ता मैक्रोनी को रखा था, मिक्स कर लिया इन सब चीज़ों में, अच्छे से मिक्स कर लिया है। गैस का फ्लेम यहाँ पे हमें लो रखना है। तो बस बहुत ही कम टाइम में झटपट हमारा एक नाश्ता बन जाता है, जो कि सभी को बहुत पसंद आने वाला होता है फ्रेंड्स, क्योंकि ये हेल्दी भी होगा और टेस्टी भी होगा। बच्चों का तो बहुत ही पसंदीदा है ये नाश्ता। मैंने यहाँ पे क्या किया, दो पैकेट मतलब दो छोटा सैसे जो होता है पास्ता मसाला भी मिक्स कर लिया है, क्योंकि हमें फ्लेवर भी तो देना है। बस इन्हीं सब चीज़ों से बन गया हमारा टेस्टी सा चटपटा सा नाश्ता, बहुत ही कम टाइम में झटपट आसानी से। अब यहाँ पे थोड़ा सा मैंने मिक्स करने के बाद टॉस कर लिया है अच्छे से सारी चीज़ें, ताकि मिक्स हो जाए मसालों में, मैगी में और मैक्रोनी में भी। तो बस थोड़ी देर हवा में उछालने के बाद मैंने गैस को कर दिया है अब बंद और ले चलते हैं अब इसको खाने के लिए प्लेट में लगा लेते हैं फ्रेंड्स, क्योंकि ये बहुत ही अच्छे से रेडी है खाने के लिए। इसे हम गर्मा गर्म सर्व करेंगे, तभी तो इसे खाने में मज़ा आएगा, बहुत ही टेस्टी लगेगा। यहाँ पे मैंने लगा ली है प्लेट और ये सर्व कर रही हूँ गर्मा गर्म मैगी विथ मैक्रोनी। बहुत ही टेस्टी है फ्रेंड्स, बहुत ही आसान है इसे बनाना। अगर आपके पास थोड़ी थोड़ी मात्रा में सारी चीज़ें बची हो ना, तो आप इसी तरीके से बना करके सर्व करिएगा, बहुत अच्छे लगेंगे, बहुत ही मज़ा आएगा इनको खाने में। इसी के साथ आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो, वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए फ्रेंड्स। Bye bye.